Quickias. Compose your dream.
Hello दोस्तों, Quickias में आपका स्वागत है। 69 BPSC का जो पेपर है वो 30 सितंबर को है और हमारे चैनल द्वारा टॉपिक वाइज अलग-अलग जो है संभावित क्वेश्चन की हम लोग चर्चा कर रहे हैं। आज हम लोग बिहार के राष्ट्रीय पार्क और वन्य जीव अभ्यारण्य और पक्षी विहार, इन तीनों की चर्चा करेंगे, क्योंकि बिहार में पूछा जाएगा कि किस जिले में राष्ट्रीय पार्क है, किस जिले में वन्य जीव अभ्यारण्य है और किस जिले में पक्षी विहार है और उनके क्या नाम हैं। ऐसे क्वेश्चन भी bpsc में पूछे जाते हैं। दो तीन क्वेश्चन यहाँ से होते हैं, तो इसलिए हर एंगल से मैंने क्वेश्चन बना दिया है। बिहार में कौन-कौन से राष्ट्रीय पार्क, पक्षी विहार और जीव अभ्यारण्य पाए जाते हैं, ये सारे संभावित क्वेश्चन हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा, सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और हमारे चैनल द्वारा सारे टॉपिक, चाहे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, सब टॉपिक वाइज हम क्वेश्चन आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं और बिहार स्पेशल के सारे टॉपिक हम लोग कवर कर रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और हम लोग आज बिहार के राष्ट्रीय पार्क, वन्य जीव अभ्यारण्य और पक्षी विहार से जुड़े हुए संभावित क्वेश्चन को देखेंगे जो एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, बिहार के पश्चिमी चंपारण में स्थित वाल्मीकि राष्ट्रीय पार्क को टाइगर रिजर्व कब घोषित किया गया? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। पहले किसी भी अभ्यारण्य को राष्ट्रीय पार्क घोषित किया जाता है और फिर उसको टाइगर रिजर्व के रूप में या हाथी रिजर्व के रूप में बदला जाता है। तो बिहार में एकमात्र जो है, याद रखिएगा, बिहार में एकमात्र राष्ट्रीय पार्क है और एकमात्र टाइगर रिजर्व है और दोनों का नाम वाल्मीकि के नाम से है। और ये कहाँ है? पश्चिमी चंपारण में है। तो इसको टाइगर रिजर्व कब घोषित किया गया? तो 1990 में। तो इसे 1990 में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। ऐसे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इसी तरह के क्वेश्चन bpsc में पूछा सकते हैं। और याद रखिएगा, एक ही लाइन में यहाँ से एक ही क्वेश्चन में इसे कई क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे वाल्मीकि राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? पश्चिमी चंपारण में। या वाल्मीकि टाइगर रिजर्व कहाँ है? तो पश्चिमी चंपारण में है। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय वाल्मीकि राष्ट्रीय पार्क को देश का कौन सा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था? तो वर्तमान में 54 टाइगर रिजर्व हैं। तो वाल्मीकि राष्ट्रीय पार्क को देश का कौन सा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था? ऑप्शन है 18वां, 19वां या 20वां। तो याद रखिएगा, इसका जो आंसर है यह है ए, 18वां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। किसको? देश का। किसको? तो वाल्मीकि राष्ट्रीय पार्क को 18वां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था देश का। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार के पश्चिमी चंपारण में स्थित वाल्मीकि अभ्यारण्य को राष्ट्रीय पार्क का दर्जा कब दिया गया? याद देखिएगा, भारत सरकार पार्लियामेंट के द्वारा, संसद द्वारा जो है राष्ट्रीय पार्क का दर्जा दिया जाता है। और याद देखिएगा कानून बना करके, तो वाल्मीकि राष्ट्रीय, पहले उसका नाम वाल्मीकि अभ्यारण्य था, सेंचुरी था, उसके उसे क्या घोषित कर दिया गया? वाल्मीकि राष्ट्रीय पार्क घोषित कर दिया गया। तो कब घोषित किया गया, यह क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो 1989 में, 1989 में इसे क्या घोषित किया गया? राष्ट्रीय पार्क। और यह बिहार का इकलौता एकमात्र राष्ट्रीय पार्क पश्चिमी चंपारण में वाल्मीकि राष्ट्रीय पार्क के नाम से जाना जाता है। ये टाइगर रिजर्व भी है, एकमात्र बिहार का ये राष्ट्रीय पार्क है। तो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इससे जोड़ करके कई क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो मैंने हर तरह के क्वेश्चन बना के इसको आप लोगों को पहुंचाने का काम किया है, ठीक है। नेक्स्ट है, उदयपुर वन्य जीव अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? तो याद रखिएगा, उदयपुर वन्य जीव अभ्यारण्य जो है सेंचुरी, ये बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में ही स्थित है उदयपुर। तो वाल्मीकि और उदयपुर दोनों कहाँ है? पश्चिमी चंपारण में है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, विक्रमशिला गांगे डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? तो भागलपुर में जो है यह स्थित है और भागलपुर में ही विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है बनवाया गया था धर्मपाल के द्वारा, तो ये वहीं पर है विक्रमशिला जो है जहाँ पर भागलपुर में। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो बिहार पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो बिहार पृथ्वी दिवस जो है 9 अगस्त को मनाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। और 30 सितंबर को पेपर है और अगस्त का महीना उससे पहले आता है, तो हो सकता है ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि बिहार पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, तो 9 अगस्त को मनाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना कहाँ की गई है? तो डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना बिहार के पटना में की गई है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, संजय गांधी जैविक उद्यान प्रसिद्ध है। तो संजय गांधी जैविक उद्यान है कहाँ पर? ये पटना में है। और ये किसके लिए फेमस है? ये तितली प्रजनन केंद्र के लिए फेमस है, या फिर गिद्ध प्रजनन केंद्र के लिए फेमस है, या गैंडा प्रजनन में एशिया के सबसे बड़े केंद्र के रूप में जाना जाता है। तो किसमें इसमें? तो संजय गांधी राष्ट्रीय जो जैविक उद्यान है वो किस लिए प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी। यहाँ पर गैंडा प्रजनन में एशिया के सबसे बड़े केंद्र की स्थापना की गई है संजय गांधी जैविक उद्यान में। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी।
नेक्स्ट है का, कावर पक्षी विहार जो साइबेरियाई पक्षियों के आगमन हेतु प्रसिद्ध हैं, बिहार के किस जिले में स्थित है? तो साइबेरिया जो रूस का साइबेरिया है वहाँ से पक्षी उड़ करके आते हैं, बिहार के कावर पक्षी अब बिहार में आते हैं झील में। तो याद रखिएगा ये है कहाँ पर, तो ये बेगूसराय में है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। और यहाँ साइबेरिया के पक्षी हमेशा आते हैं, आप इस मैप के थ्रू भी इसको इनको देख सकते हैं, ठीक है। और क्यों आते हैं, तो वो लोग यहाँ ऋतु प्रवास करते हैं और यहाँ अंडा देने आते हैं। क्यों? क्योंकि साइबेरिया में बहुत ज़्यादा बर्फ़ गिरती है तो उनके अंडे से बच्चे नहीं निकलेंगे, इसलिए वो लोग भारत में आते हैं और प-, जो है बच्चे यहाँ जब पैदा हो जाते हैं तो फिर वो वापस चले जाते हैं साइबेरिया में जब वहाँ पर गर्मी पड़ने लगती है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट है रजौली, रजौली वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? तो रजौली वन्यजीव बिहार जो बिहार है वो बिहार के किस जिले में है? नवादा में है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। नेक्स्ट है कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के किन जिलों में स्थित है? तो कैमूर वन्यजीव जो बिहार है वो बिहार के कैमूर और रोहतास दोनों जिलों में स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुशेश्वर स्थान पक्षी विहार जो उत्तर भारत का सबसे बड़ा पक्षी विहार है, बिहार के किस जिले में स्थित है? ठीक है, तो कुशेश्वर स्थान पक्षी विहार ये उत्तर भारत का सबसे बड़ा पक्षी विहार है जहाँ पक्षियों के लिए इसको संरक्षित किया गया है। तो ये बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये दरभंगा में स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, तो ये दरभंगा में स्थित है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है बडेला सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? बिहार यानी कि देश के सबसे बड़े पक्षी वैज्ञानिक का नाम था सलीम अली, तो इन्हीं के नाम पर बिहार के किस जिले में जो है पक्षी विहार की स्थापना की गई है? वैशाली में। तो उसका नाम है बडेला, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन से पक्षी विहार जमुई जिले में स्थित हैं? ऐसा कौन सा पक्षी विहार है जो बिहार के जमुई जिले में स्थित है? ठीक है, तो याद रखिएगा नकटी बांध पक्षी अभ्यारण्य और नागी बांध पक्षी अभ्यारण्य ये दोनों जो है कहाँ पर हैं? जमुई जिले में स्थित हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। तो संजय गांधी कहाँ है? ये पटना में है, बाकी ये दोनों जमुई जिले में है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है। नेक्स्ट है गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? तो गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के गया जिले में स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी।
नेक्स्ट है, बिहार ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो पूरे दुनिया का जो ओजोन दिवस मनाया जाता है वो 16 सितंबर को मनाया जाता है और बिहार में भी 16 सितंबर को ही जो है क्या मनाया जाता है, ओजोन दिवस मनाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट है, राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया जाता है? तो अभी हाल में ही घोषित किया गया है। तो राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस पूरे देश में मनाया जाता है, साथ में बिहार में भी 5 अक्टूबर को। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। और डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव भी घोषित किया गया है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में संजय गांधी जैविक उद्यान स्थित है? अभी मैंने आपको बताया, तो ये पटना जिले में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में जू सफारी की स्थापना की जा रही है? तो बिहार के किस जिले में जू सफारी की स्थापना की जा रही है? तो ये हो गया राजगीर में, ये राजगीर में स्थापित किया जा रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नेक्स्ट है, राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र बिहार के किस जिले में स्थापित किया गया है? ये नेशनल पर है, पूरे भारत का है। तो ये राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र बिहार के किस जिले में है? ये पटना जिले में स्थापित किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। ठीक है, पटना जिले में इसको स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है, बिहार में पर्णपाती वनों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो बिहार में जो पर्णपाती वन होते हैं, याद रखिएगा, जो बिहार में पर्णपाती वन होते हैं उन्हें हम दो भागों में करते हैं, एक आर्द्र पर्णपाती वन और एक सूक्ष्म पर्णपाती वन। अगर हम एक बिहार का मैप के थ्रू इसको समझाने का प्रयास करें तो बिहार का जो तराई क्षेत्र है और पूर्वी क्षेत्र है, यहाँ पर आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं, और जो बिहार का पश्चिमी क्षेत्र है यहाँ पर सूक्ष्म पर्णपाती वन पाए जाते हैं। तो बिहार में दो प्रकार के वन पाए जाते हैं, ये भी याद रखिएगा, एक आर्द्र पर्णपाती और एक सूक्ष्म पर्णपाती, इसे हम पतझड़ वन भी कहते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, बिहार में स्थित अभ्यारण्यों और जैव उद्यानों में स्थित जिला को सुमेलित करना है। ठीक है, तो याद रखिएगा, जैसे अब एक साथ आपसे ये पांच क्वेश्चन उसने पूछा है। ठीक है, तो पहला है संजय गांधी जैविक उद्यान कहाँ है? ये पटना में है। ठीक है, वाल्मीकि कहाँ है? तो वाल्मीकि आपका चंपारण में है। कैमूर कहाँ है? तो ये आपका रोहतास में है। गौतम बुद्ध कहाँ है? नालंदा में है। और राजगीर कहाँ है? नालंदा में है। ठीक है, ये गौतम बुद्ध बोधगया में है और राजगीर नालंदा में है। तो याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे तो एक ही साथ आपसे पांच क्वेश्चन पूछ लिया गया, तो ऐसे मिलाने के लिए भी क्वेश्चन आएंगे। तो याद रखिएगा जो इसका जो आंसर है वो कौन सा है, तो इसका आंसर है ए। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन हमें अच्छे से देखने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो गलत होने के चांस ज़्यादा होता है और बहुत आसान होते हैं। तो ये गलत, ऐसे क्वेश्चन गलत बिल्कुल नहीं होने चाहिए। नेक्स्ट है, बिहार में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान बाघ परियोजना के अंतर्गत आता है? तो टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत बिहार का कौन सा आता है? तो ये है आपका वाल्मीकि नगर उद्यान, जिसे हमने अभी आपको बताया वाल्मीकि राष्ट्रीय पार्क, ये जो है पश्चिमी चंपारण में स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, बिहार में किस प्रकार के वनों का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो बिहार में सबसे अधिक जो वनों का क्षेत्रफल है वो कौन सा सबसे अधिक है? तो वो है संरक्षित वन। जो सरकार के द्वारा संरक्षित वन होते हैं उनके संख्या बिहार में सबसे ज़्यादा है, उनका क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, भीम बांध अभ्यारण्य मुंगेर किस स्थान, किस तरह का वन प्रदेश है? तो भीम बांध अभ्यारण्य जो है वो मुंगेर में है, वहाँ किस प्रकार के वन पाए जाते हैं ये पूछा गया है। तो यहाँ आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं। आर्द्र वन, जैसे अगर मान लीजिए बिहार का अगर हम मैप बनाते हैं तो बिहार के मैप में जो ये मुंगेर यहाँ पर है, ठीक है, गंगा नदी किनारे है, पूरब पूर्वी बिहार में है। तो बिहार के पूर्वी क्षेत्र में कौन से वन पाए जाते हैं? आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं। तो भीम बांध अभ्यारण्य में आर्द्र आर्द्र पर्णपाती वनों का विस्तार पाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? अभी मैंने आपसे बताया तो बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान वो पश्चिमी चंपारण में है, वाल्मीकि। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? ऐसा कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य जो बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा भीम बांध। भीम बांध नामक अभ्यारण्य बिहार के जो है मुंगेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ मिलाने को आया है, ठीक है। तो पहला ये पूछा गया है कि कौन सा झील कहाँ पर है, इसे हम पक्षी विहार कह सकते हैं। झीलों में पक्षी विहार बनाए जाते हैं, तो वो कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, इसको हम मिलान करना है। एक तरफ स्थान है और एक तरफ उसको मिलाना है, ठीक है। तो पहला है आपका कांवर झील। तो कांवर झील कहाँ है? ये मुंगेर में है, ठीक है। कुशेश्वर स्थान कहाँ है? तो ये दरभंगा में है। गोगा बिल कहाँ है? तो ये कटिहार में है। और नकटी कहाँ है? तो ये आपका जमुई में है। तो एक साथ आपसे चार पक्षी अभ्यारण्य के बारे में पूछा गया है। ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, तो इनको बहुत अच्छे से देखने की जरूरत है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पंत वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार किस जिले में स्थित है? तो पंत वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में पाया जाता है? तो ये नालंदा जिले में है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राघोपुर आर्द्रभूमि क्षेत्र किस जिले में स्थित है? आर्द्रभूमि होता है दलदली क्षेत्र को आर्द्रभूमि कहा जाता है, ठीक है। तो राघोपुर आर्द्रभूमि क्षेत्र बिहार के किस जिले में स्थित है? ये सीवान में है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट है, हरिया चौर किस जिले में स्थित है? तो बिहार में आर्द्र भूमियों को चौर भी कहा जाता है, दलदली क्षेत्र को। तो हरिया चौर किस जिले में स्थित है ये पूछा गया है, तो ये सारण जिले में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, मुरादपुर चौर किस जिले में स्थित है? तो मुरादपुर ये भी बहुत फेमस है और ये गोपालगंज में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, बरीला आर्द्र भूमि क्षेत्र बिहार के किस जिले में स्थित है? तो अलग अलग आर्द्र भूमि बिहार में है, तो बारीला आर्द्र भूमि बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये मुंगेर जिले में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट है, केसरिया चौर किस जिले में स्थित है? तो केसरिया आर्द्रभूमि क्षेत्र बिहार के किस जिले में है? तो ये मुजफ्फरपुर में है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के खुले वनों में सबसे अधिक किस जात के वृक्ष पाए जाते हैं? तो सागौन, सागौन के वृक्ष बिहार के खुले वनों में सबसे अधिक पाए जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कहाँ महावीर वाटिका जैव विविधता पार्क की स्थापना की गई है? तो बिहार के किस जिले में महावीर वाटिका जैव विविधता पार्क की स्थापना की गई है? तो लोगों को लगेगा कि गया होगा, लेकिन नहीं, गया ना होकर के ये जमुई होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ये जमुई जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, बिहार के कुल आर्द्र भूमि का लगभग कितना प्रतिशत भाग उत्तर बिहार में स्थित है? तो बिहार में जितने भी आर्द्र भूमियां पाई जाती हैं उनमें सबसे अधिक आर्द्र भूमि उत्तर बिहार में सबसे अधिक कितना पाया जाता है? तो नब्बे परसेंट, नब्बे परसेंट आर्द्र भूमि बिहार के उत्तरी क्षेत्र में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, बिहार में सर्वाधिक आर्द्र भूमि क्षेत्र कहाँ है? तो बिहार में सबसे अधिक अगर पूछा जाए आर्द्र भूमि क्षेत्र कहाँ है, तो यह आपका कटिहार में है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार में सबसे कम आर्द्र भूमि क्षेत्र कहाँ है? तो बिहार में सबसे कम आर्द्र भूमि क्षेत्र कहाँ है? सीतामढ़ी में है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार राज्य का पहला जैव विविधता पार्क किस जिले में स्थापित किया गया है? तो बिहार का पहला जैव विविधता पार्क जो है ये गया जिले में स्थापित किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ये इतने महत्वपूर्ण क्वेश्चन हमने आपको केवल एक टॉपिक से दिया है, जिसमें बिहार के राष्ट्रीय पार्क, वन्यजीव अभ्यारण्य और पक्षी बिहार हैं। ऐसे ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगर इसको आप अच्छे से देख लेंगे तो क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होंगे, ठीक है। आप चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो कमेंट करके उसको पूछेगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। Okay, thank you.